अपने बैनस के गुजर जाने के बाद रूबी और उसका ब्रेदर ये अपने नेबर के बास रहने के लिए चले जाते हैं पर नेबर का इन बच्चों को लेकर कुछ अलगी प्लान था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको The Glass Door एक होलिवड मिस्ट्री मुवी एक्स्पेन करने वाला हो इसके ट्विस्ट एंड टर्न्स आपको हमेशा आपकी सीट के एच पर रखेंगे तो अंदग इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इस लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी देरी के एक्स्पेनिशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारी मेन कैरेक्टर रूबी को अपने फ्रेंड्स के साथ देखते है आज उसके प्रेंड्स बाहर गए थे तो वो भी अपने फ्रेंड्स के साथ मुवी देखने के लिए चली गई थी अगली सोबह उसके प्रेंड्स इस पर डिसकस करते है रूबी अक्चॉल में बहुत ही लेट घर पर आई थी जो गलत था एक दिन रूबी के प्रेंड्स के वेडिंग अनिवरसरी थी तो मोके का फाइदा उठा कर रूबी अपने फ्रेंड्स के साथ एंजाय करने के लिए चली जाती है जब वो वापस घर पर आई तो घर पर पुलीस थे पुलीस उसे कहते हैं तुम्हारी मदर फादर का एक्सिडन्ट हो चुका है वो बेचारी टूट गई थी वही उपर चक कर आकर नीचे गिर जाती है इसके बाद डारेक्ट लिए हमें रूबी के पैरंट्स का फ्यूनरल दिखाय जाता है यहाँ और उसके नेवर्स थे मिस्ट और मिस्स ग्लास इन्होंने रूबी के पैरंट्स के लिए बहुत अच्छे बाते कही है फ्यूनरल खतम हो जाने के बाद रूबी का मामा उसके पास आया पर रूबी ने पूरी लाइफ में कभी भी उसे देखा नहीं था मामा रूबी से गहता है कि अगर तुम्हें किसी भी चीज के जरूरत पड़े तुम्हें तुम्हें हेल्प करने के लिए रेडी हूँ रूबी उसे गहती तुम इतने साल कहा थे मदर और तुम ने अपनी रिलेशनशिप को मिंटेन नहीं रखा था उसका मामा उसे समझाता है कभी-कभी ब्रदर और सिस्टर में चीज हो सकती है मैंने हमेशा सोचा था कि जब मुझे टाइम मिलेगा तो तुम सब के पास में आऊँगा तुम्हारे साथ टाइम स्पेंट करूँगा पर एक कभी मिला ही नहीं आज उसे पच्था हुआ है तो फ्यूचर में रूबी के लिए कुछ करना चाहता है रूबी भी इसके लिए हा कहती है इसके बाद रूबी के घर पर उसका लाया है वो खहता है तुम्हारी मदर के एक इंशोरंस था फादर के पैसे थे तो इस वज़े से पूरी लाइफ में तुम्हें कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब तक रूबी एक टीनेजर है तुसे पैरन्स की जरूरत पड़ेगी तुसे के पैरन्स की विल के अकॉरडी उसके नेवर उनका खैल रखने वाले है नेवर यहाँ पर पहुचे जिनका नाम में टेरी और उनकी वाइफ का नाम एरिन टेरी रूबी को सहारा देता है टेरी को लग रहा था कि रूबी अगर अपनी लाइफ न्यू शेहर में स्टार्ट करे तो यह बहुत अच्छा होगा तो इस वज़े से सारे मिलकर मालोगों में शिफ्ट हो जाते है यहाँ पर इनका एक बड़ा सहाउस था रूबी और उसके ब्रेदर को उन्होंने एकी कमरा दिया रूबी को यह बात अच्छी नहीं लगती पर टेरी ने का कि यह टेंपररी है तो में सेबरेट रूम मिल जाएगा टेरी और उसकी वाइब जो खाना खाते हैं यह बच्छों को अच्छा नहीं लगता तो इस वज़े से आज रात उन्होंने पीजा ओरडर कर लिया रात में रूबी को नीन नहीं आ रही थी तो सुमिंग करने के लिए वो बाहर गई पर उससे लग रहा था कि कोई उस पर नज़र रख रहा है तो इस वज़े से वो वहाँ से चली जाती है अगली दिन वो अपनी न्यू स्कुल में गई प्रिवे स्कुल में जितना फ्रेडम बच्चों को मिलता था उतना फ्रेडम यहाँ नहीं मिल पाता पर फिर भी वो अड़्जस करती है वो जब घर आई तो एरिन ने उसके लिए क्लोज लाये थे उसके ब्रदर के लिए विडियो गेम्स तो यह दोनों बहुत खुश थे रात में एरिन अपने फ्रेंड से स्कुल कितनी घटिया है इसके बारे में बात कर रही थी यह बात एरिन ने सुन ली वो उस पर गुसा हो जाती है और कहती है तुम्हें अगर यहाँ पर फ्रेंड्स बनाने तो अपना एडिटूर चेंज करना पड़ेगा रूबी कोई बात अच्छे नहीं लग थी कि एरिन उसका फोन कॉल सुन रही थी रात में भी किस तरीके से उसके पैरेंस का एक्सिडन्ट हुआ होगा इसके उसे सपने आते है एक रात तीन बजे वो सुमिंग कर रही थी तो टेरी उसके पास आ जाता है वो उसे गलत नजरों से देख रहा था उसने उसे फिर से इस तरीके से रात में सुमिंग करने से मना कर दिया रूबी की स्कूल में ड्राइविंग का क्लास था इसमें एक्सिडन्ट कैसे होते है इसकी विडियो उने दिखाई जा रही थी इस बात से रूबी डिस्टरब हो गए उसका रात में खाना खाते हो मन नहीं लगता तो वहां से उठकर वो चली गए एरिन उसके पास आई वो कहती है क्या तुमें कुछ तकलीफ है रूबी ने कहा कि मुझे जरा बिमार लग रहा है तो एरिन अब रूम में जाकर बहुत सारी दवाईयों में से एक मेडिसन उसे दे देती है रूबी वंडर करती है कि इतनी सारे पिल्स क्या काम किया आज रात रूबी को बेहोशी की तरह नीन दाई फिर से बीच रात में उठ कही थी तो उसने नोटिस किया टेरी और उसकी वाईफ है दोनों जगड रहे टेरी भी रूबी को नीचे देख लेता है अगली दिन रूबी ने इस न्यूज स्कूल में फ्रेंड्स बनने की कोशिश की पर उसके कोई भी फ्रेंड्स बननी रहे आज रात टेरी उसके पास आया और कहता है कि मेरी होल्यूड में एक पार्टी है या तु मेरे साथ चलोगी रूबी उसे मना करने की कोशिश करती है पर टेरी मानता नहीं जब ये दोनों वहाँ पर जा रहे थे तो टेरी ने अपना माइंड चेंज कर लिया रूबी को एक जगा पर डिनर करने के लिए लेकर आता है उसने उसे समझाया कि कर रात तुमने जो भी देखा ये हजबन वाइफ में जगड़े तो चलते ही रहते है कभी-कभी एरिन के साथ रहना ये लूनली हो सकता है फिर से घर वापस आते वक टेरी बहुत ही फास गाड़ी चला रहा था रूबी उसे स्लो करने के लिए दिया तो रोक लेता है वो उसके बहुत ही पास आ गया था रूबी डर गई तो अपना माइंड चेंज करकर सिर्फ उसका सीड वेल्ट वो लगा देता है घर आने पर रूबी नोटिस करती है कि एरिन खुद को सिरिंज लगा रही थी यह सब बात यह रूबी को बहुत गलत लगी तो डारेक लेपने सीटी में आकर लॉयर से वो बात करती है लॉयर को लगता है कि शायद रूबी को कुछ मिसंदस्टेंड ने हुए उसने रूबी को समझाने की कोशिश की कि अगर टेरी के साथ तुम नहीं रह पाए तो तुम्हें गवर्मेंट की अलग-अलग फैमिलीज में जाना पड़ेगा जो तुमारे लिए सही नहीं होगा जो हेल्प रूबी को चाहिए थी यह नहीं मिल पाती है पर फिर भी लॉयर कुछ करने वाला था रूबी के जाते लॉयर टेरी को कॉल करकर सब कुछ बता देता है घराने पर टेरी और एरी ने उसे बात करते है एरी ने कहा कि मुझे डायबेटीस की बिमारी है कल जब मैं इंजेक्शन लगा रही थी तो डायबेटीस की मेडिसिन ले रही थी रूबी को अभी उन पर बिल्ली हो जाता है नेकसिन में रूबी अपने स्कुल में ड्राइविंग की क्लास ले रही थी यह उसके लिए बहुत ही हार था एक दिन वो टेरी से मिलने के लिए उसके आफिस में जाती है तेरी के साथ कुछ लोग थे जो उससे धमका रहे थे उन्होंने उसे मारने की भी कोशिश की रूबी यह देखकर डर गई और नीचे वरक्शॉप में आई यहापर उसने नोटिस किया उसकी पैरेंट्स की कार है इन रियालेटी एक्सिडेंट में उसे बरबाद हो जाना चाहिए था घर जाते वक्टेरी रूबी को समझाता है कि बिजनेस है बिजनेस में कभी-कभी इस तरीकी की चीज़े होती रहती है इस बात से तुम डरना मत रात में रूबी ने हमने पैरेंट्स की डेट की न्यूज निकाली उससे पता चलता है कि जब उनकी डेट हुई थी वो BMW चला रहे थे पर उसके पैरेंट्स के पास तो BMW थी ही नहीं उसने लोयर को कॉल किया और कहा कि मेरे पैरेंट्स किसकी कार चला रहे थे इसके बारे में ज़रा information निकालो आज रात Ruby को एक essay complete करना था पर वो वैसे ही सोके टेरी एचेस notice करता है और रात में उसने पूरा essay leak डाला सुबा जब Ruby है notice करती है तो उसे बहुत अच्छा लगता है नेक से नम देखते है Ruby को उसके school में मिलने के लिए उसके social worker आई हुई थी Ruby के lawyer ने उसे भेजा हुआ था social worker को जब पता चला कि Ruby और उसका बदर एक ही room में रहते हैं तो उसे गलत लगा अब वो inspection के लिए आने वाली थी evening में inspection के लिए जब वो उनके घर पर पहुची तो टेरी ने already इनकी room अलग-अलग कर दिये थे Ruby का बदर भी Terry के बारे में बहुत अच्छी अच्छी चीज़े कहता है social worker को छोडने के लिए सब लोग जब भार गये तो Ruby ने thrash can में notice किया कि उसके college का लेटर था Terry ने Ruby के college को cancel कर दिया और उसके सारे पैसे फिर से वापस ले लिये थे Ruby को उसके मामा का भी लेटर आया था यह उन्होंने उसे दिखाया ही नहीं यह सब बाते Ruby को बहुत ही suspicious लगी राप में email से अपने lawyer को contact करने की ओख कोशिश कर दिया पर Terry ने उसका account burn करवा दिया था Ruby notice करती है कि Terry जड़ा disturb है और phone पर बात कर रहा है तो वो नीचे आके उसकी सारी conversation सुन रही थी Terry phone पर बता रहा था कि मैं आपके सारे पैसे वापस कर दूँगा actual में में मेरा एक business partner था उसने मुझे धोका दिया पर अब मेरे पास बहुत सारे पैसे है मैं थोड़े थोड़े करकर आपके सारे पैसे दे दूँगा अभी मैं 30,000 डॉलर्स भीज रहूँ ये वही 30,000 डॉलर्स थे जो Ruby के कॉले से वापस आये थे न्यानि कि उस सारे पैसे उसी से लूट रहा है अगली दिन Ruby को उसके lawyer का स्कूल में कॉल आया उसने कहा कि जो गाड़ी तुमारे पैरन्स चला रहे थे ये अक्च्वल में Terry की थी अब Ruby का सारा शक Terry पर ही था Terry ने Ruby का जो ऐसे लिखा था ये भी copy करकर लिखा था ये बाद स्कूल में पकड़ी जाती है इसके पीछे भी Terry ही था अब Ruby को बता था कि वो डेंजर में है इस घर में नहीं रह सकती बीच राज छुपके से जाकर Terry की गाड़ी थो जोरी कर लेती है अपने ब्रदर को उसने उठाया और गाड़ी में बेट गए उसे सही से चलानी आती नहीं थी पर फिर भी वो वहाँ से निकल गई नीचे गाड़ी का आवाँ सुनकर Terry भी जग जाता है वो उनका पीछा करने लग गया Ruby को एक च्रिक पोस्ट पर पुलिस ने रोक लिया तब ही वहाँ पर Terry आ गया और इन दोनों को घर लेकर जाता है Ruby Terry से गयती है तुमने मेरे पैरेंस को मार दिया Terry कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था उनकी एनिवर्सरी थी तो इस वज़े से सिर्फ मैंने एक अच्छी कार उने दे दी थी Ruby अब उसके साथ नहीं रहना चाहती थी वो यहाँ से निकलने की बहुत कोशिश कर दिया पर घर पर आने के बाद Erin ने उसे सिर्फ लगा कर बेहोश कर दिया अगली दिन Terry Ruby के बैंग में गया वहाँ से और भी पैसे वो एटने की कोशिश करता है और बैंग को पता चल चुका था कि उसने अल्रेडी 30,000 डॉलर्स की चोरी की है वो उसके अकाउंट को ब्लॉक कर देते है इस बात से वो बहुत डिस्टब हो गया Erin को एक्चोन में डाइबिडिस की बिमारी थी ही नहीं वो हमेशा ड्रक्स करती थी और एटर्स वो हस्पिटल से चुराय करती थी ये बात जब हस्पिटल हेड को पता चली तो उसे फायर कर दिया जाता है इस बात को लेकर टेरी और Erin में जगड़ा हो गया Erin कहती है हमें इस तरीके से कुछ भी करना ही नहीं चाहिए था यहां में पता चलता है रूबी के पैरंस के एक्सिटन के पीछे ये दोनों ही थे इरीन को इस बात से बहुत ही गिल्टी लगता है तो इस वज़े से वो ड्रक्स करती है टेरी को इस बात से थोड़ा भी पच्टावा नहीं है वो कहता है मुझे ओपोर्चुनिटी दिखी और मैंने वो ले ली इरीन को आज रात भी ड्रक्स की ज़रूर थी तो यही लेने के लिए टेरी वहाँ से चला गया गर में उसने ड्रक्स जुनने की कोशिश की तो उसे मिल भी गया एरीन और टेरी जब यंग थे तो उने एक बेटी भी थी इसकी वीडियो देखने लग गए इमोशनल होकर ज़ादा ड्रक्स वो ले लेती है और वैसे उसकी डेथ हो गए रूबी ने नोटिस किया और वो बहुत ज़ादा डर जाती है टेरी घर पर वापस है तो उसे बहुत बुरा लगता है रूबी नीचे जाकर फोन पर किसी से बात कर रही थी तो इस बात से वो गुसा हो गया रूबी और उसका बरदर यहां से भागने की कोशिश करते है पर टेरी ने उसे पकड़कर बेसमेंट में डाल दिया बेसमेंट से इन्होंने निकलने की कोशिश की एक वेंट था जहां से निकल सकते थे टेरी घर से बाहर जाने वाला था पर वो अपना माइंड चेंज कर लेता है और घर में आकर ड्रिंक करकर सो जाता है स्लोली स्लोली ये दोनों घर से पहार आगे टेरी की गाड़ी की चावी लेकर वो भागने वाले थे तभी इनका लॉयर यहाँ पर आ गया वो टेरी से कहता है कि तुमने सब कुछ बरबाद कर दिया है बैंग ने भी तुमें ब्लॉक कर दिया है मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गडबड चल रही है ये दोनों बात ही कर रहे थे तभी टेरी से पैसे वसुलने के लिए गैंगस्टर वहाँ पर भोच जाते है एक्चुली रूबी ने उन्हें कॉल कर दिया था कहा था कि टेरी यहाँ से भगने वाला है जल्दी से यहाँ पर भोच जाओ वो अब टेरी को मालते है पर उसने कहा कि यह लॉयर मेरा बिजनेस पार्टनर है इसे ने सारे पैसे चुराए हुए थे लॉयर इस बात से डर जाता है कहता है इस बात से मेरा कोई भी लेना देना नहीं वहाँ से जाना चाहता था पर गैंगस्टर ने उसे मार डाला अब एक गुंडे मिलकर टेरी को लेकर जा रहे थे रूबी ने अल्रेडी टेरी की गाड़ी की ब्रेक्स निकाल लिये थे इनकी गाड़ी आउट ओफ कंटोल हो गए और रोड पर इनका एक्सिडन्ट हो गया रूबी और टेरी रस्ते से जा रहे थे तो एक पुलीस उन्हें हेल्प करता है आगे चलकर पुलीस ने देखा कि यहाँ पर एक्सिडन्ट हुआ है वो नीचे जाकर देखता है तो टेरी अब भी जिन्दा था उसने पुलीस को ही मार डाला पुलीस की गन लेकर वो उपर आ गया वो रूबी को देखकर मारने वाला था रूबी डर गे जल्दी से ड्राइविंग सीट पर आ जाती है उसने गाड़ी से टेरी को कुचल दिया अब मूवी के लास सीन में हम देखते हैं कि रूबी और उसकी ब्रदर के साथ उसका मामा था अब वही उनका खैल रखने वाला है इसके साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया